Clever rabbit, monkey and शेर। जंगल में एक शेर का ताज अभिषेक हो रहा था। सही सुना, ताज अभिषेक। ना चाहते हुए भी जानवरों ने शेर को अपना राजा घोषित किया। क्यों और कैसे ये जानने के लिए चलते हैं इस कहानी की ओर। एक जंगल में एक शेर घुस आता है। वो धड़ाधड़ जानवरों को मारे जा रहा था। एक के बाद एक उसने लाशों के ढेर लगा दिए। उसी जंगल में एक खरगोश और बंदर पक्के मित्र हुआ करते थे।
भाई, जे हमारी जिज्जी ज़िंदा होती तो इस शेर को पटक पटक के पटक पटक के मारती। क्या भाई, तुम्हारी जिज्जी खली थी क्या? <laughs> देखो, जे हम हमारी जिज्जी के बारे में बिल्कुल भी मज़ाक नहीं सुनना है। अरे भाई, अपनी जिज्जी को छोड़ो, उस खतरनाक शेर के बारे में सोचो भाई। वो के बारे में का सोचना भाई, वो तो अपने से ज़्यादा ताकतवर है। तो क्या हुआ भाई, हम मिलकर उसका कुछ करते हैं। वैसे भी तुम्हारी जिज्जी ने तो बड़े बड़े शेरों को पछाड़ा है। अरे यार, तुम हमारी जिज्जी के पीछे काहे पड़े हो? तुम्हारी जिज्जी थी ही कमाल की, सोच कर ही हँसी आती है। अरे यार, तुम चलो यहाँ से, शेर ना आ जाए कहीं।
और दोनों ही वहाँ से चले जाते हैं। अगले दिन फिर शेर एक जानवर मारकर खा जाता है।
तो what dish पेट भर गया। चलो जगह देखकर सो जाता हूँ। आलस आ रहा है। I am sleeping.
तभी खरगोश और बंदर थोड़ी सी हिम्मत दिखाकर शेर के पास आते हैं।
तुम हमारे फंटर लोगों को क्यों टपका रहे हो?
Who are you? अबे तू है कौन बे? क्यों मेरी नींद खराब कर रहा है?
ए, अपने आप को ज़्यादा होशियार ना समझियो।
शेर गुस्से में एक दहाड़ लगाता है और दोनों दुम दबाकर भाग जाते हैं।
पेट ना भरा होता तो दोनों को यही अपने पेट में गाड़ देता, फुलिश कही गए।
अब देखो ना कैसे उसने हम लोगों को भगाया। ये प्लान तो फेल रहा। जे हमारी जिज्जी होती ना तो वो की चटनी बना देती अभी के अभी। हट हट, चुप कर, एकदम चुप। मेरी जिज्जी होती तो आया बड़ा। अब क्या करे भाई? <laughs> अब अपन अपना गांधी फार्मूला अपनाता है। क्या मतलब है भाई? अगर शेर ने पिछवाड़े पे हमला कर दिया तो हम कहेंगे नहीं नहीं शेर जी हमें आगे से खाओ। <laughs> अभी नहीं रे, मैं तेरे को समझाता है। हम लोग शेर को ये जंगल सुरक्षा के लिए सौंप देते हैं, फिर देखना वो खुद ही हमारी रक्षा करेगा। क्या आइडिया लगाए हो भैया, पर वो हमारी बात काहे सुनेगा? अब तू देखेगा अपन क्या कमाल करता है, मैं उसके दिमाग का परिवर्तन कर ही डालूंगा।
खरगोश शेर के पास जाता है और शेर से चापलूसी करके बोलता है,
शेर जी को राम राम, आपने तो कमाल ही कर डाला। मैं खामोखा आपको गलत समझ रहा था।
अरे what happened, मैंने क्या किया वे?
अरे शेर जी, यही तो आपका बड़प्पन है, आप अच्छे काम कर देते हैं और हमें पता भी नहीं चलता।
तभी शेर अपने मन में सोचता है,
साला मैंने कौन सा अच्छा काम कर दिया, जरा पूछ ही लेता हूं इससे। तो क्या अब क्या पता चल गया तुम्हें?
अरे शेर जी, आपकी तारीफों के पुल पूरे जंगल में बांधे जा रहे हैं। आपने दूसरे शेर से लड़ाई करके हमारे जानवरों को बचाया है, आप तो बहुत दयालु है।
ये सुनकर शेर मन में ही सोचने लगता है,
अगर इसे पता चला कि ये सब मैंने नहीं किया तो मेरी इज्जत की तो वाट लग जाएगी। झूठी तारीफ मिल रही है, बटोर ही लेता हूँ।
ये सोचकर शेर खरगोश से कहता है,
हाँ हाँ, मैंने ही भगाया है उसको और मैंने ही हमारे साथियों को भी बचाया है।
तभी खरगोश मन में सोचता है,
<laughs> ये तो फंसा मेरी जाल में।
और वो शेर से कहने लगता है,
पर शेर जी, वो कह रहा था कब तक तुम्हारा शेर अपने जंगल को बचा के रखेगा? तेरे शेर को और जानवरों को मारकर मैं राजा बनूंगा। महाराजा, आप ही अब हमारी रक्षा करो, आप इतने है ही दयावान।
इस तरह शेर खरगोश के जाल में पूरी तरह फंस जाता है और अपनी झूठी इज्जत की शान में राजा का पद उसे सभी जानवर दे देते हैं और शेर अपने स्वभाव से उल्टा स्वभाव अपनाने लगता है। बंदर शेर को राजा का ताज पहनाता है। वो कहता है,
अगर हमार जिज्जी जिंदा होती तो अपने हाथ से महाराजा को ताज पहनाती।
उस दिन से शेर अपने विपरीत स्वभाव में फंसकर अच्छे काम करने लग जाता है और अब शेर खुद ही जंगल की रक्षा भी करने लग जाता है।
देखा भाई गांधी फार्मूला का असर। भाई अगर हमारी जिज्जी, हट हट चल भाग यहाँ से, आया बड़ा।
वृंदावन नाम के जंगल में एक हैप्पी नाम का सफ़ेद रंग का खरगोश रहता था। हैप्पी जब भी घर से बाहर निकलता, उसे अपने चारों तरफ़ रंग बिरंगी फूल, पौधे, जानवर दिखते थे, जिस वजह से हैप्पी को अपना सफ़ेद रंग नापसंद होने लगा। एक दिन वो दोपहर को खाना खाकर सो जाता है और उसे एक सपना दिखता है। और सपने में वो देखता है कि पास के पेड़ पर एक तोता बैठा है और वो उससे कहता है,
खरगोश भाई, मेरा हरा रंग कितना सुंदर दिखता है। सब मेरे हरे रंग की तारीफ़ करते हैं, लेकिन तुम्हारा रंग ऐसा बेरंग क्यों है? क्यों ना तुम भी हरे रंग में हो जाओ।
ये सुनकर खरगोश कहता है,
क्या मैं सच में अच्छा नहीं दिखता हूँ इस सफ़ेद रंग में?
खरगोश भाई, मैं सच कह रहा हूँ।
ठीक है, असल में मुझे भी कुछ ऐसा ही लगता है। मुझे नहीं है पसंद मेरा सफ़ेद रंग।
खरगोश घर आता है और खुद को हरे रंग से पोत देता है और ऐसे ही वो बाहर घूमने निकलता है। तभी उसे एक बंदर मिलता है। वो कहता है,
अरे खरगोश भाई, ये तुमने क्या किया? अगर हरे रंग के बजाय मेरे जैसे भूरे रंग के लगते तो तुम बहुत सुंदर दिखते थे। अच्छा ऐसी बात है। लगता है तोते ने मुझसे झूठ बोला हाँ?
खरगोश दूसरे दिन पूरा रंग लगाकर बाहर निकलता है। तभी उसे एक हिरण मिलता है और वो उससे कहता है,
छी छी छी। भूरे रंग का खरगोश कितना गंदा दिख रहा है। अरे खरगोश भैया, अगर तुम्हें कोई रंग लगाना ही था तो मेरे जैसे रंग का कोई सुनहरा रंग लगाते। इस रंग में तो तुम छी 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 बहुत बेकार दिख रहे हो। अच्छा अच्छा ठीक है तो फिर मैं सुनहरा रंग लगाता हूँ।
और खरगोश दूसरे दिन वैसे ही सुनहरा रंग लगाने लगता है और बाहर घूमने निकलता है। तभी उसे एक भालू मिलता है।
अरे खरगोश, ये सुनहरा रंग आँखों में कितना चुभ रहा है। अगर तुम मेरे जैसा काला रंग लगाते तो तुम कभी मैले नहीं होते, किसी की आँखों में भी नहीं चुभते। हम्म?
हाँ हाँ भालू जी, आपने ठीक कहा, अब मैं काला रंग ही लगाऊँगा।
खरगोश घर जाता है और काला रंग लगाता है और बाहर निकलता है। तभी उसे एक जेब्रा मिलता है और वो कहता है,
ये भगवान, पूरा काला रंग का खरगोश। अरे रे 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 खरगोश भैया, कम से कम मेरे जैसे काली सफ़ेद धारियाँ बना लेते अपने शरीर पर। ये अकेला काला रंग कितना वाहियात देख रहा है तुम पर। हाँ शायद तुम ठीक कह रहे हो।
खरगोश घर जाता है और अपने ऊपर सफ़ेद रंग की धारियाँ बना लेता है और जब वो बाहर निकलता है तब उसे एक गाय मिलती है। वो कहती है,
अरे खरगोश, ये क्या हाल बना के रखा है? कुछ लेते क्यों नहीं? <laughs> मुझे माफ़ करो खरगोश भाई, लेकिन तुम्हें देखकर मन में यही सवाल आया, इसलिए एक छोटा सा मज़ाक किया।
अरे गैया, आखिर तुम कहना क्या चाहती हो?
मेरा मतलब है खरगोश भाई कि तुम क्यों सबकी बातों में आ रहे हो? तुम्हारा खुद का सफ़ेद रंग इतना सुंदर है कि तुम्हें किसी और रंग की ज़रूरत नहीं है।
हाँ गैया, तुम ठीक कह रही हो। सबने मुझसे ये रंग, वो रंग वो रंग लगाने को कहा और मैं बेवकूफ़ बनता ही गया। तुम सही कह रही हो। आज और अभी क्या अभी मैं सारे नकली रंग उतार दूँगा।
तभी सुबह होती है और खरगोश का सपना टूट जाता है और वो खुद को आईने में देखकर बोलता है,
मेरा तो सफ़ेद रंग ही कितना सुंदर दिखता है।
पंचगनी के जंगल में एक गधा रहता था। वो था तो गधा, लेकिन जंगल का राजा बनने का सपना देखता था। ऐसे एक दिन क्या करता है, वो सो जाता है और सपना देखने लगता है। बादब बा मुलाइजा, होशियार, कल हुए जंगल के चुनाव में जिन्हें वोट मिले हैं आधे बन गए हैं साहबजादे, पांच रहे हैं जंगल के नए राजा गधे। सारे जानवर देखते हैं कि जंगल के नए राजा गधा राजमुकुट पहनकर आ रहे हैं। राजा गधा आता है और उछलकर सिंहासन पर बैठ जाता है। उसे कोई नहीं देखता। वो कहता है,
अरे ये क्या, सब कहाँ गए?
तभी चूहा कहता है,
अरे उल्टा क्या बैठा है, सीधा बैठ, बेवकूफ़ कहीं का। अरे क्या कहा तुमने, मुझे मत सिखाओ।
तभी गधे पर एक नारियल गिरता है और उसका सपना टूट जाता है। वो कहता है,
वाह क्या बढ़िया सपना था, राजा बनके तो मज़ा आ गया।
और आगे कुछ खाने के लिए निकल पड़ता है। थोड़ी दूर जाने के बाद उसे एक बंदर पेड़ पर फल खाते हुए देखता है। उस बंदर से वो कहता है,
अरे सुनो बंदर, क्या तुम मुझे एक फल दे सकते हो?
हाँ क्यों नहीं, अभी लो। बंदर उसका खाया हुआ जूठा फल उस गधे की तरफ फेंकता है। ये देखकर गधा उससे कहता है,
छे, मैं दूसरे के झूठे फल नहीं खाता, नया तोड़कर फेंको।
बंदर मन में सोचते हुए कहता है, अच्छा ये गधा होकर इतनी अकड़, ठीक है अभी देखता हूं तुझे। बंदर गधे से कहता है, देखो मैं नया फल तोड़कर तुम्हारी तरफ फेंकता हूं, लेकिन तुम्हें वो फल उछाल कर हवा में पकड़ना पड़ेगा, ठीक है? बंदर फल फेंकता है और गधा उस फल को हवा में उछलकर मुंह से पकड़ लेता है। फिर बंदर बाजू में बना कीचड़ से भरा एक गड्ढा देखता है, फल कीचड़ की तरफ फेंकता है। जैसे ही गधा उस फल को पकड़ने की कोशिश करता है, धड़ाम से कीचड़ में गिर जाता है। बंदर और सारे प्राणी उस पर हंसते हैं। गधा वहां से भाग जाता है, लेकिन छुप छुप कर वो बंदर उसके पीछे आता है। गधा नदी के पास जाता है और पानी में देखता है। तभी वो बंदर पेड़ की डाली से उसकी तरफ देखता है, लेकिन गधे को लगता है कि बंदर पानी के अंदर से उसे चिढ़ा रहा है। वो पानी में बंदर को मारने के लिए छलांग लगा देता है। तभी बंदर उस पर हंसने लगता है। <laughs> <laughs> मैंने कहा था ना, तू तो गधा ही रहेगा, मूर्ख कहीं का। <laughs> बेचारा गधा पानी से बंदर की तरफ़ देखता रहता है। तभी उसे एक आवाज़ आती है। चलो स्विमिंग करते हैं ठंडे ठंडे पानी में।
कौन है बे? सामने आ। मेरा दिमाग पहले ही खराब कर रखा है इस बंदर ने। आजा सामने, तुझे भी देख लेता हूँ।
तभी एक मगरमच्छ बाहर मुँह निकालता है और गधे के पीछे ज़ोर से आने लगता है। उसे देखते ही गधा पानी से जैसे तैसे निकलकर भाग जाता है। ये देखकर बंदर फिर कहता है, <laughs> मूर्ख गधा कहीं का। गधा सामने जंगल में जाता है। तभी उसे अचानक एक शेर दिखता है। गधा ज़ोर से भागने लगता है, लेकिन वो वापस शेर के पास आता है और दूसरा शेर समझकर फिर से भागता है। फिर से वापस शेर के पास आता है। गधा उसे तीसरा शेर समझता है। तभी वो रुक जाता है और कहता है, अरे एक जंगल में
तीन तीन शेर, ये कमाल है।
उसकी हरकत एक बंदर पेड़ के ऊपर से देखता रहता है और ज़ोर से हंसता है। <laughs> हो, हो, बेवकूफ़ कहीं का।
अरे तुम हंस क्यों रहे हो? तुम्हें डर नहीं लग रहा तीन तीन शेर देखकर?
अरे तीन नहीं, एक ही है। तुम गोल गोल दौड़कर वापस वहीं पे आ रहे हो और शेर नहीं है, उसकी खाल है। <laughs> गधा ये सुनकर धीरे धीरे शेर की खाल के पास जाता है। जैसे वो शेर की खाल के पास पहुँचता है, बंदर ज़ोर से शेर के दहाड़ने की आवाज़ निकालता है। गधा बहुत ज़ोर से डर जाता है और नीचे बैठकर रोने लगता है। बंदर ये देखकर वापस हंसने लगता है। <laughs> तभी गधा उठता है और सोचता है,
ये खाल अगर मैं पहन लूँ तो मैं भी राजा बनकर घूमूँगा, सब मुझसे डरेंगे और मुझे नया नया खाने को मिलेगा। <laughs>
गधा वो खाल पहन लेता है और बड़े ही ठाठ से चलते हुए जानवरों के बीच जाता है। लेकिन तभी वो बंदर उसके ऊपर आके बैठता है और कहता है, चुपचाप चल वरना खोल दूँगा तेरी पुल। गधा और बंदर सब जानवरों को डराने लगे और उनका खाना छीन के खाने लगे और उनका खाना छीन के खाने लगे। बेचारे मासूम जानवर भी उनको रोकने की हिम्मत नहीं करते। भरपेट खाना खाकर गधा और बंदर सो जाते हैं। तभी थोड़ी देर बाद बंदर उठ जाता है और कहता है, अरे महाराज, आप तो सो गए थे, इतनी जल्दी उठ गए? लेकिन बंदर जिसे महाराज समझ रहा था वो असली का शेर था। वो शेर ज़ोर से दहाड़ता है। ये सुनकर सोया हुआ गधा शेर डर कर उठ जाता है और बंदर पेड़ पर चढ़ जाता है। गधा शेर की खाल पहरे ही रहता है। धीरे धीरे वो शेर की तरफ़ बढ़ता है, लेकिन कुछ कहने से पहले ही शेर फिर ज़ोर से दहाड़ता है और गधे ने पहनी हुई शेर की खाल उड़कर नीचे गिर जाती है। गधा अपनी आवाज़ में चिल्लाते हुए भाग जाता है।